आपका स्वागत है हम जो धन योगों के सीरीज जो चर्चा कर रहे हैं उसमें आपको हमने जो वीडियो बनाए हैं उसमें हमने बताया कि किस तरह से धन योग आपको लॉट्री से सटे से सीर मार्केट से आदी से प्राप्त हो सकते हैं उसके बारे में जानकारी दी है आज जो हम जानकारी दे रहे हैं कि अगर ये जो इस्थित्य अगर आपकी बंड़ई है तो आपको जो सट्टा है और सट्टे बाजी में अगर आप पैसा लगाएंगे तो आपको लॉस होका तो इसको समझने के लिए आप जो भी लगने के जातक हो वहां से आप देखे कि जो पाच्व भाव जो रहता है उसमें बुद्ध की रासी हो और उसका स्वामी बुद्ध हो और वो छटे बावव में बैठा हो जैसा कि यह सूत्रों को हम बताने के लिए यहां देख सकते हैं कि लगने से जो चटा भाव यहां पर बुद्ध की रासी मिथुन रासी इसका स्वामी जो है वो चटे बावव में बैठा हुआ है तो अगर यह इस्तितिया आपकी कुल्डी में बन रही है तो आपको जो अटकल बाजी आप करते हैं इस्पु के कीलेशन करते हैं तो उसमें आपको लास होने की संबावना है संबावना हो जाएगी यह बहुती सरल सूत्र है आप अपने जो भी लगने के हो आप अपने पंचम भावों में अगर बुद्ध की रासी तीन या छे है और उसका स्वामी अगर छटे भावों में बैठ जाता है बुद्ध तो अगर यह सी इस्तिति में आपको नुक्सान होगा सकते बाजी में तो यह सरलता सुत्र है इसके पहले भी हमने जो व्यूडियो बनाया किस तरह से आप अपने कुण्डियों को अलग अलत तरीके से अगर इस्तितियां बताई है अगर वह सरल इस्तितियां है अगर उस तरह की से आपके पुद्ध बन ली है तो आपको जरूर आप उसको समझ लेना चाहिए और अपनी ऐसे में अपने धन को या तो आ सकते हैं नुफ्साम करा सकते हैं ये इस्तिति बन सकती है तो आपको हमारे वीडियो पसंदाने हैं ठामारी चैनल एस Japanese सरो कीजिए हैं आप मेर सिंट्राइब हने किया है तो जरूर सुब्तने का मुद्ध होंगे और आपको इनपनेर मिलेंगे इसके लिए अपको बेल चैनल को सब्क्राइब किया वीडियो को लाइक किया शेयर किया इसके लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद